अरे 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 क्या कर रहा से यह डंबरू क्यों बजा रहे हों कि फाइनली अब देखो डंबरू मेरथन का टाइम आ चुका है और बच्चे भी बड़े ना एकसाइटी नहीं इस नाम को लेकर हमारा भी तिरिशूल चल रहा है सुदर्शन चल रहा है और हमने बच्चों से व इन बच्चों को भी GIGL में प्रोबलम है मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कहते हैं कि वो गुरू दक्षिना तो आपकी बस गुरू दक्षिना यह है कि मेरे कहने से एक बार अभी अंकुर सर की डंबरू मेरथन है पर सो तस तारीक को रात को आठ बजे GIGL की सर मैं बताऊंगा आप पताना इसमें कौन-कौन से चैप्टर आप कवर करेंगे और क्या ही इंपोर्टेंट पॉइंट है और उसके लिए बच्चा मलब नोट्स लेके बैठने या नहीं बैठने या वो कैसे इसमें काम करेगा बताऊ सर एक बार आप सब लोगों ने इतना प्यार दिया त्रिशूल बैच को तो मैंने एक चैप्टर है जो आप सबकन एक ही चैप्टर सरी से रिविजन में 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 करवाना चाहूंगा क्या होता बहुत सारे चैप्टर्स होते न तो आप लोग का फोकस में चीज से हट जाता है तो मैंना इतनी डिटेल में इतनी डिटेल में आप लोग करवाने वाला हूं यह डमरूरी मैरेथन इसके अंदर एक ओल्ड सिलेबस न्यू सिलेबस एक बहुत प्यारा से चैप्टर सोर्सिज ओफ लो प्यारा आप समझ गए होगे मैं क्यों बोल रहा हूं ठीक है वो आपको लगता ह शेर करूँगा मैं आप लोग को ना तो कल नोर्स मिल जाएंगे टेलेग्राम ग्रूप में बने रहो वीजी स्टडी अपके टेलेग्राम चैनल पे और वीजी स्टडी अप ही यूटूब चैनल पे यह डमरू मैरेथन हमारी आने वाली है अभी तो सिरीज है पूरी की पू होंगे सारे नोर्स उसमें मिलेंगे बहुत प्यारे पर एक्जामपल और पार्टी भी होगी उसी के अंदर ही नहीं नहीं अब यह बताओ चलो आपने इतनी सारी बाते बताती अब बच्चा मतलब अगर किसी बच्चे ने पहले वह चैप्टर नहीं भी किया मालो फर सामपल अब काफी सारे बच्चे सामने बैठेए अब उसमें से देखो पहले बता दूमें न्यूस लेबस में ग्रूप वन में नहीं हूँ ठीक है मैं ग्रूप 2 में हूं क्योंकि मेरा पर टेक्स का है और और व्म तो में को सर ने बोला कि सरा मेरी जहल की मेरतन है और जिस बच्चे ने पहले नहीं भी पड़ा होगा ना तो मैं अपने दर्ब से वादा कर सकता हूं कि वह आगे बैठ सकता है इसी लिए मैं एक ही चैप्टर कहा रहा हूं क्योंकि ना क्या होता मुल्टीपल चैप्टर मैंने पहले भी पॉइंट आउट किया उसमें सिर्फ हम की लगता है कि अगर आप लाइव के बाद क्लास देखते हो ना रिकोडी तो वह फ्लो नहीं बनता तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि सभी बच्चे परसों आठ बचे इसी चैनल के उपर लाइव बैठ जाएंगे और बाकी सर आपको करवाएंगे सोर्सिस ओफ लो ठीक है और आपसे मैंने वादा किया था कि इस चैनल को पकड़ लो अगले आने वाले दो से तीन मेने यहाँ पर बहुत कुछ आने वाला है कनफर्म आपके एक्जाम निकलेंगे इतना मेरा आपसे वादेश ठीक है और वाकी सारे बच्चे इस वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर ज पर आके बैठने है आपको फील होगा कि हाँ वाके जियाएजल पढ़ा कैसे जाता है एंड थैंक्यू सो मच मैक्सिमम शेयर करो हर बच्चे के साथ और कमेंट करो अगर आप जियाएजल पढ़ना चाहते हो परसो आठ तारीक को थैंक्यू सो मच गॉट ब्लेस यू जैहिन थैंक्यू सो मच